जब भी हम भंडारे में जाते हैं ना तो वहाँ पे aloo matar की जो सब्ज़ी होती है ना, उसका तो स्वाद बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होता है और हम घर पे कितना भी कोशिश कर ले तो वो स्वाद आ नहीं पाता। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करके देखिएगा और आपको सच में वो भंडारे वाली सब्ज़ी की याद आ जाएगी। और रेसिपी अच्छी लगे तो Subscribe करना भूलिएगा नहीं। तो यहाँ पे इस प्लेट में मैंने कुछ सूखे मसाले ले लिए हैं, जैसे जीरा, सौंफ, धनिया, दालचीनी और मेथी दाना। वहीं दूसरी ओर मैंने कढ़ाई चढ़ा दी है, उसमें डाला है एक बड़ा चम्मच ऑयल और एक बड़ा चम्मच घी। जैसे ही घी गर्म हो जाएगा ना, यहाँ पे हम डाल देंगे हमारे सूखे मसाले जो हमने प्लेट में रेडी करके रखे थे। इस सूखे मसालों को भून लेंगे हम लगभग 30 सेकेंड के लिए और फिर डालेंगे इसमें हरी मिर्च और कटा हुआ हरा धनिया। हरी मिर्च और धनिया को भी भून लिया है मैंने 30 सेकेंड के लिए और फिर डाला है इसमें ग्रेट किया हुआ अदरक। अदरक को भी हम पका लेंगे 10 से 15 सेकेंड के लिए। यहाँ पे मैंने कुछ सूखे मसाले रेडी किए हैं एक प्लेट में, जो कि है हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, गरम मसाला पाउडर, हींग, धनिया पाउडर, कसूरी मेथी और किचन किंग मसाला। किचन किंग मसाला इसमें ज़रूर डालिएगा और अगर ये आपके पास नहीं है ना तो जो पनीर मसाला आता है ना मार्केट में, वो ऐड कर दीजिए। इन सारे मसालों को मैंने डाल दिया है कढ़ाई के अंदर और इन मसालों को भी पका लेंगे एक मिनट के लिए। जब तक लो फ्लेम पर हमारे मसाले भुन रहे हैं, यहाँ पे मैंने एक घोल रेडी कर दिया है बेसन और पानी का। वैसे तो बेसन हम डायरेक्टली भी डाल सकते हैं बिना पानी में मिक्स किए, लेकिन इससे गुठलियाँ पड़ जाती हैं सब्ज़ी में और वो खाने के टाइम अच्छी नहीं लगेंगी। बेसन का घोल ऐड करने से हमारी सब्ज़ी में बहुत ही अच्छा थिकनेस आएगा, इसलिए इसे मिस मत कीजिएगा। बेसन के घोल को हम भून लेंगे एक से दो मिनट के लिए और तब तक मैंने टमाटो की प्यूरी रेडी कर दी थी। तो दो बड़े साइज़ के टमाटर लिए थे और उसे ग्राइंडर में पीस लिया है। अब चार आलू को मैंने पहले से ही बॉईल करके छील के रख दिया था, इसे हाथों से मैश करके ऐड कर लूँगी। साथ ही में डाल देंगे एक कप हरे मटर। यहाँ पे मैंने फ्रेश मटर का यूज़ किया है, लेकिन अगर आप फ्रोज़न मटर यूज़ कर रहे हैं ना तो थोड़ा बाद में डालिएगा, क्योंकि फ्रोज़न मटर को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। इन सबको मिक्स कर देंगे और डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। नमक ऐड करने के बाद इसमें मैं दो कप पानी ऐड करूँगी, लेकिन ये उबलता हुआ पानी है, बहुत ही गर्म। तो कोई भी सब्ज़ी बनाते वक्त अगर आप पानी ऐड कर रहे हैं ना तो गर्म पानी ही ऐड कीजिए। अब इसे मैं ढककर पका लूँगी मीडियम फ्लेम पर लगभग 10 मिनट के लिए। 10 मिनट बाद आप नोटिस करेंगे कि सब्ज़ी में से तेल अच्छे से सेपरेट हो गया है। इसमें हम डालेंगे आमचूर पाउडर और कटा हुआ हरा धनिया। तो यहाँ पे हमारी भंडारे जैसी बहुत ही स्वादिष्ट aloo matar ki sabji बनकर तैयार है।
आप चाहे तो इसे पूरी के साथ सर्व कीजिए, पराठे के साथ, चपाती के साथ या फिर राइस के साथ। बहुत ही ज़्यादा tasty लगता है। तो इस रेसिपी को ट्राई करना तो बनता है। और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो Like कीजिए, Share कीजिए और Subscribe कीजिए। साथ ही bell icon को क्लिक करना भूलिएगा नहीं। Thanks for watching, bye.